हेलो गाइस, आज आपके लिए लेके आई हूँ navratri स्पेशल वीडियो। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बैंगल से। इन बैंगल्स पे मैंने फैब्रिक ग्लू स्टिक करके लाइट ग्रीन कलर का कॉटन थ्रेड रैप करूँगी। इसे अच्छे से रैप करेंगे ताकि हमारी बैंगल कहीं से भी दिखे नहीं, और लास्ट में इसे सिक्योर कर लेंगे हम फैब्रिक ग्लू की हेल्प से और एक्सेस थ्रेड को कट कर लेंगे। और इसी तरह हमने अपने पूरे सेट को रेडी कर लेना है। यहाँ पे मैंने लाइट और डार्क ग्रीन कलर का कलर कॉम्बिनेशन यूज़ किया है। आप चाहे तो अपना फेवरेट कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। फिर हम यूज़ करेंगे ये डिफरेंट शेप के मिरर। यहाँ पर सबसे पहले राउंड शेप का मिरर स्टिक करूँगी और उसके अगल बगल फैब्रिक ग्लू लगाऊंगी और डार्क ग्रीन कलर का थ्रेड लेकर इससे रैप करना स्टार्ट करूँगी। मैंने टोटल टेन राउंड्स रैप किए हैं और लास्ट पे फैब्रिक ग्लू की हेल्प से सिक्योर करके कट कर लूँगी। सेकेंड बैंगल पे हम लोग ये डायमंड शेप वाला मिरर स्टिक करेंगे। इन मिरर्स को पास पास स्टिक करेंगे और ऐसे ही पूरी बैंगल पर स्टिक कर लेंगे। फिर उसके बाद लेंगे लाइट ग्रीन कलर का थ्रेड और इस पर इस तरह से क्रिस क्रॉस में डिज़ाइन बनाएंगे। दूसरी तरफ ऐसे ही रैप करेंगे ताकि इसके शार्प एजेस हमें चुभे नहीं। और रेडी है हमारे navratri स्पेशल मिरर बैंगल्स। आप इसे गरबा फंक्शन या किसी के मेहंदी फंक्शन में भी वेयर करके जा सकते हैं और इसमें किसी भी कलर की चूड़ियों के साथ कंट्रास्ट कर सकते हैं। कमेंट्स पे ज़रूर बताइएगा ये मिरर बैंगल कैसा लगा। शुरू करते हैं D I Y number two. इसमें हमने बॉटल के ढक्कन से दो सर्कल्स ड्रॉ किए हैं। अब इन्हें कट कर लेंगे और उसके बाद लेंगे ब्लैक कलर का फैब्रिक, क्योंकि ब्लैक कलर तो सबका फेवरेट होता है। अपने थिन कार्डबोर्ड पर हम अच्छे से फैब्रिक ग्लू अप्लाई करेंगे और फैब्रिक को स्टिक करेंगे। फिर ऐसे कट मार्क्स बनाएंगे और दूसरे साइड से भी अच्छे से ग्लू लगाकर स्टिक कर लेंगे और अपने दोनों इयरिंग बेस को बना लेंगे। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर
ने बोला कि navratri earrings बना दो, तो मैंने सोचा उनकी ये विश पूरी ही कर दूँ इस वीडियो में। फिर यहाँ पर मैं गोल मिरर स्टिक करूँगी और इसके अराउंड भी मैं इस तरह से ग्लू लगाऊंगी और धागे को रैप करूँगी। इसे और कलरफुल बनाने के लिए मैं रेड कलर और येलो कलर का यूज़ करूँगी। अब मैं इस पर येलो कलर लगाऊंगी और इसके भी फाइव राउंड्स ले लूँगी। दोनों धागों के मैंने फाइव फाइव राउंड्स लिए हैं और सारे प्रोडक्ट्स की डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। उसके बाद हम लेंगे इयरिंग स्टड्स और फैब्रिक के पीसेस पे इयरिंग स्टड को इंसर्ट करेंगे और उसके बाद फेविबॉन्ड की हेल्प से इसे स्टिक कर देंगे। ये वाला ग्लू मेटल पीसेस को स्टिक करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। फिर हम यूज़ करेंगे ढेर सारी सिल्वर बीड्स का। इन सिल्वर बीड्स को हम सुई धागे की हेल्प से अपने इयरिंग्स के अराउंड स्टिच करेंगे। दो दो बीड्स में से हम इंसर्ट करके not tie करेंगे ताकि ये अच्छे से सिक्योर हो जाए और खुले नहीं।
navratri जैसे ही आती है काफ़ी ट्रेंड में आ जाती हैं Mirror Jewlry और fabric jewellery, लेकिन ये काफ़ी महंगी होती हैं क्योंकि ये हैंडमेड होती हैं। लेकिन घर पर आप इसे बिना ज़्यादा खर्चा किए आराम से बना सकते हैं। तो आपको मेरी मेहनत और ये आइडिया कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को स्किप मत करना, अभी और भी प्रोडक्ट्स हैं।
अब मैं बनाऊंगी एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा ब्रेसलेट, जिसके लिए मैंने एट स्टैंड का नायलॉन थ्रेड अपने लॉबस्टर हुक में इंसर्ट कर लिया है। अब उसे सेफ्टी पिन से सिक्योर करके हर स्टैंड में फोर फोर बीड इंसर्ट करूंगी और एक ब्लैक बीड इंसर्ट करूंगी। ऐसे ही मैंने सिक्स लूप्स रेडी किए हैं अपने रिस्ट के लेंथ के हिसाब से। आपको भी अपने रिस्ट के लेंथ के हिसाब से एडजस्ट करना है। और उसके बाद ऐड करेंगे जंप रिंग, क्योंकि बिना जंप रिंग के तो ब्रेसलेट अधूरा है, क्योंकि बंद ही नहीं हो पाएगा।
उसके बाद हम जंप रिंग को दो तीन नॉट लगाकर अच्छे से टाई कर लेंगे। फिर इसे कलरफुल और navratri वाइब्स देने के लिए यूज़ करूँगी ये कलरफुल कॉटन थ्रेड्स और इनकी टैसल बनाऊंगी। यहाँ पर मैंने फिफ्टीन राउंड्स लिए हैं और जिस ब्लैक बीड को हमने इंसर्ट किया था उसी पर इसे हमें टाई करना है। अच्छे से तीन चार नॉट लगाकर हम इसे टाई कर लेंगे और सिक्योर कर लेंगे और इसी तरह बाकी सारे कलरफुल टैसल्स को रेडी करके टाई कर लेंगे। रेडी हो गया हमारा टैसल वाला navratri स्पेशल ब्रेसलेट। आप इसे कैजुअल या फिर किसी की पार्टी में भी पहनकर जा सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा लगेगा और काफ़ी एस्थेटिक लुक भी देगा। ऐसे ब्रेसलेट आपको मार्केट में भी नहीं मिलेंगे। एक ही इयरिंग से मेरा मन नहीं भरा, इसलिए मैंने सोचा एक और इयरिंग बना लूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं ये बड़े साइज़ के सिल्वर हुप्स। इनमें मैं येलो कलर का थ्रेड रैप कर रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी कलर का रैप कर सकते हैं। जैसे ही मैंने चूड़ी पे सारे थ्रेड रैप करते हैं वैसे ही हम यहाँ पर भी ये थ्रेड रैप करेंगे और ऐसे ही दोनों बना लेंगे। फिर उसके बाद एक स्ट्रैंड का थ्रेड लेकर हम इस पर ग्लू लगाकर ऐसे तीन चार बार रैप करके इसे सिक्योर कर लेंगे और फिर इसे फेस्टिव और गरबा नाइट वाली वाइब्स देने के लिए यूज़ करूँगी बीड्स और कावरी शेल का। एक बीड के बाद एक कावरी शेल इंसर्ट करूँगी और उसके बाद उसी थ्रेड से दोबारा पास करके इसे सिक्योर कर लूँगी। आपको पता है मैं अपनी सारी डी I wise को बहुत ही ज़्यादा मेहनत और दिल से बनाती हूँ, पर जब आप इस पर कमेंट्स करके मुझे बोलते हैं कि बहुत अच्छा बना है तो मुझे बहुत खुशी होती है और बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो आप इसी तरह से मेरा साथ देते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक करते रहिए और मैं आपके लिए नई नई और अच्छी अच्छी वीडियोस लाती रहूँगी। और आपको पता है ये थ्रेड रैपिंग वाले ज्वेलरी पीसेस में बहुत टाइम लगता है, लेकिन आप लोगों को ये इतने पसंद आते हैं, इसलिए मैं आप लोगों के लिए डिफरेंट और यूनिक डी I wise लाती रहती हूँ। और फिर इसे हम इस तरह से लॉक कर लेंगे सारे काउरी शेल इंसर्ट करने के बाद और एक्सेस थ्रेड को कट कर लेंगे। रेडी हो गए हमारे गरबा नाइट वाले हुप्स काउरी शेल वाले। मैंने यहाँ पर मल्टी कलर यूज़ किया है इसे थोड़ी सी फेस्टिव वाइब्स देने के लिए, पर आप चाहें तो वाइट या जो भी आपके पास अवेलेबल हो कावरी शेल वो भी यूज़ करके ऐसे प्रिटी इयरिंग्स बना सकते हैं। अब हम बनाएंगे एक बहुत ही क्यूट सा D I Y cute baby girls के लिए। हेयरबैंड में थोड़ा सा स्पेस छोड़कर ये एक स्क्वायर शेप के मिरर्स को स्टिक करना है और उसके बाद यूज़ करना है कलरफुल थ्रेड्स का। Fabric glue को अप्लाई करना है और उसके बाद थ्रेड को रैप करना स्टार्ट करेंगे। ट्वेंटी राउंड्स लेंगे एक सिंगल कलर के थ्रेड का। यहाँ पर मैं डिफरेंट कलर्स यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो अपने फेवरेट किसी भी कलर का यूज़ कर सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को बहुत ढेर सारा प्यार दें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और बातें करते करते ये थ्रेड रैप भी हो गया और ऐसे ही हमें सारे मिरर्स पर थ्रेड रैप करके ये ब्यूटीफुल सा हेयर बैंड बना लेना है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।